हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आ, दोस्तों आज का ये जो वीडियो होने वाला है ना, उसमें आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ का chapter number one, chapter one जो है आप लोग का क्लास का ट्वेल्थ का, आ, उसको आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। एंड आपको हर एक चीज़ समझ में आएगी, आप शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को बस देखिएगा, ठीक है। और इसका हिंदी माध्यम में भी हम बताएंगे प्रबंध की प्रकृति एवं महत्व, क्लास ट्वेल्थ का जो है सबसे सटीक एंड आसान भाषा में, ओके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं। सबसे पहले management, हमारा प्रबंध जो होता है चैप्टर नंबर वन हमारा ये क्या है, नेचर बताना और सिग्निफिकेंस, महत्व बताना, प्रकृति बताना है, ओके। तो हमारा management जो होता है ये होता क्या है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग यहाँ डेफिनेशन लिखे हैं, तो उसको हम पहले जान लेते हैं। तो कह रहा है management art and science of planning, coordinating, motivating and controlling the efforts of other towards a specific objective, it ensure that activities end up with desired result. हमारा जो management होता है ना वो आर्ट होता है एज वेल एज साइंस भी होता है। किसका, तो जो फंक्शन है management का उसका प्लानिंग, कोऑर्डिनेशन, मोटिवेटिंग, कंट्रोलिंग, ठीक है, और, और भी अदर स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव को इफर्ट्स मान के ये management जो है वो कार्य करता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा हिंदी में लिखा हुआ है डेफिनेशन, प्रबंध किसी विशिष्ट वस्तु के प्रति दूसरों के प्रयासों को प्रेरित और नियंत्रित करने, समन्वय की योजना बनाने की कला और विज्ञान, ये सुनिश्चित करता है कि गतिविधियों इच्छा परिणाम के साथ समाप्त हो, ओके। तो ये आपका डेफिनेशन हुआ management का। नेक्स्ट जो आपका हमारा टॉपिक आता है वो आता है इफेक्टिव एंड इफिशियंसी। इफेक्टिव का मतलब होता है दोस्तों असरदार, और इफिशियंसी का मतलब होता है दोस्तों क्षमता, ओके। तो इफेक्टिव हमारा असरदार कितना किया, मतलब कि आप जो काम किए वो टाइम पर किए कि नहीं, तो ये असर कर रहा है ना टाइम पर करना। और completing task of lesser cost, और क्षमता कैपेसिटी, मतलब कम पैसों में आप जो काम कर रहे हैं, कम रिसोर्सेज में आप उसको कंप्लीट कर देना ही आपका कैपेसिटी कहलाता है, ओके। तो यहाँ पे आपको I hope हम समझ में आया होगा कि इफेक्टिव एंड इफिशियंसी किसको कहते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है दोस्तों वो है इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट। तो हम लोग यहाँ इम्पोर्टेंट कुछ महत्वपूर्ण कथन को जानेंगे हिंदी इंग्लिश दोनों में, ठीक है। Management एज एन एक्टिविटी, एक गतिविधि के रूप में प्रबंध। तो management जो है एक्टिविटी के रूप में कैसे है, तो उसको हम लोग यहाँ जानेंगे, जो डिफाइन किया गया है। Management is the human activity undertaken to plan, organise, direct and control and involve in the working activities of enterprise. मतलब कह रहा है प्रबंध एक मानवीय गतिविधि है जो किसी उद्यम की कार्यशील गतिविधि में संगठित, प्रत्यक्ष और नियंत्रण की योजना बनाने के लिए की जाती है, ओके।
अब नेक्स्ट जो है आपका topic management as a discipline, management अनुशासन के रूप में, ओके। तो डेसी यहाँ पे डिफाइन किया है, discipline means a systematic logically organise recognise body of knowledge. ये जो लिखेगा ना इसमें नंबर आपको बढ़ जाएगा, ओके। अब है management आर्ट के रूप में एंड साइंस के रूप में। management है क्या, जो आपको ज्ञान है वो आप यूज़ करना, ठीक है, ज्ञान का उपयोग करना ही हमारा आर्ट्स कहलाता है। And cause cause causal effect, कारण और प्रभाव दोनों जो है साइंस बताता है, तो आपको management में, ओके। चलिए नेक्स्ट जो आपका है टॉपिक वो क्या है, अब है दोस्तों यहाँ पे आपका कैरेक्टरिस्टिक्स, ओके। तो यहाँ पे है आप लोग का अभी कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोग जानेंगे। तो यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स जो है management का वहाँ पे हम लोग जानेंगे यहाँ पे, ओके। तो चलिए जानते हैं। हमारा जो है कैरेक्टरिस्टिक्स गोल ओरिएंटेड, मतलब यह एक लक्ष्य उन्मुखी है। फिर है इट इज़ परवेसिव, मतलब यह व्यापक है। क्या है, यह एक व्यापक है, it is pervasive, it is in continuous process, यह एक नियंत्रण प्रक्रिया है जो बार बार आपको management में होता है। इट इज़ इंटेंजिबल फोर्स, क्योंकि इसको हम वो देख नहीं सकते हैं और ना ही हम लोग इसे, यह एक अमूर्त है, क्यों? क्योंकि इसको हम लोग दूर से देख सकते हैं, छू सकते हैं, क्या नहीं ना, नहीं छू सकते हैं। ग्रुप इफोर्ट्स, यह एक समूह प्रयास है, इसको आप लोग ग्रुप में करिएगा management को, तभी क्या है इफोर्ट्स बहुत ही मजबूत, स्ट्रांग एंड बिल्डअप बनेगा, ओके। नेक्स्ट जो आपका है कैरेक्टरिस्टिक्स वो है अचीविंग ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स, मतलब संगठन को लक्ष्य जो है आपको वो तुरंत अचीव करता है ये क्या, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स में आया। पाँच नंबर का पूछेगा, पाँच में आप कुछ भी पाँच छः बताएँ, पाँच लिख दीजिएगा, उसे डिफाइन कर दीजिएगा, पाँचों को पाँच नंबर आ जाएगा आपको, ओके। नेक्स्ट जो है नेचर ऑफ management, नेचर क्या कहलाता है मैनेज, तो management का नेचर है साइंस भी है और आर्ट्स भी है। क्यों? क्योंकि साइंस जो है समथिंग करता है दैट इज़ लर्न, जो आप सीखने में मदद है। आर्ट्स जो है जो आप जो प्रैक्टिस किए हैं उसको आप लोग कर लेना है, जैसे नॉलेज जो रहेगा वो कार्य करेगा, उसी को ना हम लोग आर्ट्स बोलते हैं, वही है। Science is to know, science is art is to do. Science जिसे आप जान रहे हैं, आर्ट्स जिसे आप, आप करेंगे जो जीत मतलब सीखे हुए हैं। A manager is both art and science. Next जो टॉपिक है आपका हमारा क्या है, प्रबंध, इसीलिए कहा जाता है प्रबंध और कला जो है, प्रबंध और कला और विज्ञान प्रबंध में दोनों है, ओके। फंक्शन ऑफ management, यहाँ पे फंक्शन ऑफ management तो हमारे बहुत होते हैं। डायरेक्टिंग के अंदर चार और होते हैं, कौन कौन, मोटिवेशन, लीडरशिप एंड कम्युनिकेशन और एक और होता है, ठीक है। तो प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग मेनली मेनली होते हैं हमारे यहाँ पांच, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग, नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण एंड निर्देशन, नियंत्रण, ओके। जान गए। लेवल्स ऑफ management, लेवल्स जो होते हैं हमारे इसमें तीन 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 होते हैं, ठीक है। Top level management, middle level management और लोअर लेवल management. देखिए यहाँ पे एक ट्रायंगल के जैसे ऐसे बनाइएगा, टॉप लेवल ऊपर हो जाएगा, सेकंड जो मिडिल लेवल है नीचे होगा एंड जो थर्ड में है लोअर लेवल हो जाएगा, ओके।
अब जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो है जानना वो डायरेक्टिंग का। डायरेक्टिंग का हमारा एलिमेंट्स कहलाता है। क्या कहलाता है? तो एलिमेंट्स, यहाँ पे एलिमेंट्स है। तो एलिमेंट्स कौन कौन है जो बताएँ ऊपर में, supervision, communication, leadership and motivation. Supervision छूट रहा था, पर्यवेक्षण, संचार, नेतृत्व एंड प्रेरणा। ओके, तो ये सब आपको हिंदी में भी लिख दी है। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन किसको कहेंगे? यहाँ पे डेफिनेशन लिखे हुए हैं। Coordination is the primary base of every manager because various department of an organisation are working independently and there is need to relate their integrity. हमारे कोऑर्डिनेशन जब तक नहीं होगा management में तब तक कार्य हमारा समन्वय नहीं होगा, कार्य अच्छे तरीके से नहीं होगा। आप समझ लीजिए कोऑर्डिनेशन जैसे उस डिपार्टमेंट का काम इधर हो रहा है, उस डिपार्टमेंट का काम कार्य उधर, तो सब अपने अपने तरीके से कर रहे हैं, बट दोनों में जब, जब तक कोऑर्डिनेशन नहीं बनेगा तो काम जो है, management जो है अच्छी तरीके से नहीं होगा। ओके, तो यही कह रहा है कि बेस होता है हर मैनेजर का, बट वेरियस डिपार्टमेंट का ऑर्गेनाइजेशन जो है अपने अपने तरीके से करते हैं, तो ये एक्टिविटी जो है रिलेट करना चाहिए। अब नीचे में हिंदी में है कि प्रत्येक प्रबंध के प्राथमिक कार्य है, क्योंकि किसी संगठन के विभिन्न विभाग स्वतंत्र रूप से कार्य कर रहे हैं, उनकी गतिविधि जोड़ने की आवश्यकता है, गतिविधि जुड़ना चाहिए। ओके, अब जो है नेक्स्ट जितने भी हमने आपको टॉपिक बताए हैं, नेक्स्ट नहीं कोऑर्डिनेशन, फिर से उसके बाद क्या-क्या होते हैं कार्य, सब आपके nature and significance of management में आते हैं। ठीक है, और सभी जो है आपके नेचर एंड सिग्निफिकेंस में आते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे को यहाँ पे आपको डिफाइन करके बताया अच्छे तरीके से, एंड आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा हो एंड समझ में आया हो। ओके, जो भी टॉपिक थे आ, हमने यहाँ पे क्लियर किए। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ न्यू वीडियो में। ओके।